हेलो फ्रैंक्स मैं लक्षमाक्षिंग मेरा यूटूब चैनल जी के मस्ती वीडियो में आप सुभी का स्वावत है मंजिल कहा है? मंजिल कितनी दूर है? मंजिल पर कैसी पहुंचे? मंजिल कहां तक ले जाएगी? मंजिल का अंत कहा है मंजिल क्या है मंजिल क्या है मंजिल सबसे जरूरी है अपने मंजिल को पाना लक्ष को पाना लक्ष को प्राप्ति करना लक्ष को हासिल करना हर एक आदमी का एक लक्ष होता है एक मंजिल होता है जहां तक उसे जाना पड़ता है वहाँ पे ले जाने वाला जो सक्स होता है, हम और आप नहीं होते हैं, वो एक रास्ता होता है, रास्ता हमें मंजिल पहुँचा देता है, लेकिन खुद का मंजिल नहीं है उसका, रास्ता क्या है, रास्ता हमको अपने मंजिल तक पहुँचाता है, लेकिन खुद का उसका मंजिल का कोई समापती नहीं है कोई सीमा नहीं है कि फिर उसका मंजिल है कर तो हम अपने मंजिल को आने के लिए कुछ भी करते हैं दिन रात मेहनत करते हैं पढ़ाई करते हैं बहुत सारे कान करते हैं लेकिन फिर भी आदमी जो कम मेहनत करें ज्यादा मेहनत करें उससे डिप उसमें डिपेंड करता है कि जिसके पास मेहनत और लग जिसका लग भी हो और मेहनत भी हो तब जाके वो अपने मंजील को पा सकता है आप बोलेंगे कि मंजी तो सबको मिलती है कैसे मिलती है आप जब मेहनत करोगी आपका लग साथ देगा आप मेहनत नहीं करोगी आपका लग साथ नहीं देगा हमें सबसे ज़रूर है मेहनत करना और अपने लक्ष को पाना लक्ष को कैसे हासिर करना है यह हमें खुद के मेहनत बिश्वास होता है कि लक्ष हम पास सकते हैं कि नहीं मंजील पे पहुँच सकते हैं कि नहीं मंजील हमारे लिए है कि नहीं है क्योंकि खुद विश्वास करना पड़ता है अपने आप से कि हमें मन्जिल तक जाना है यही है और मन्जिल हमको आकर ही रहना है लेकिन मन्जिल सबको नहीं मिलती सबके मन्जिल अलग अलग होते हैं सबके रास्ते अलग अलग होते हैं सबके कहानी अलग अलग होती हैं सबके पार्ट अलग अलग होते हैं लेकिन लक्ष सभी का एक ही रहता है हमें कुछ करना है हमें अपने मन्जिल तक जाना है तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में त आस्टा का इतने, थैंक यू